Hello Friends, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Book5 Educator पर तो आज हम लोग 21 जुलाई के Current Affair के बारे में discussion करने वाले हैं तो चलिए फिर इसको शुरू करते हैं तो यहां जो पहला प्रशन है वो है कि Railway द्वारा Private Sector की मदद से चलाई जाने वाली Private Train का पहला सेट किस वर्स आएगा तो इसका सही उत्तर है 2023 तो Railway द्वारा Private Sector की मदद से चलाई जाने वाली Private Train का पहला सेट 2023 तक लाँज करने की घोशना की है जिसके मताबिक 12 ट्रेने होंगी सभी 151 ट्रेनों को 2027 तक पेश कर दिया जाएगा तो अगले प्रशन पर चलते हैं अगला प्रशन है दूसरा कि Academic Year 2019-20 में किस यूनिवर्सिटी ने JMI समग्र मुल्यांकन में 952-3% हासिल किये हैं तो इसका सही उत्तर है जामिया मीलिया इसलामिया उनिवर्सिटी तो जामिया मीलिया इसलामिया उनिवर्सिटी की बात करें एन आई आर एफ रैंकिंग में इस युनिवर्सिटी को दसवा इस्थान मिला था तो तीसरा प्रशन है कि नीजी छेत्र के किस बैंक को उसके शेयर होल्डर्स ने बॉंड्स के जरिए 50,000 करोड रुपे की पुंजी जुटाने की मंजूरी दे दी है तो इसका सही उत्तर है HDFC बैंक तो HDFC नीजी छेत्र के HDFC बैंक को 26 वी एन्वल जनरल मीटिंग में उसके शेयर होल्डर्स ने बॉंड्स के जरिए 50,000 करोड रुपे की पुंजी जुटाने की मंजूरी दे दी है जबकि केनरा बैंक भी 50,000 करोड रुपे जुटाने की योजन बना रहा है तो चलते अगले प्रशन पर अगला प्रशन है कि BWF ने अध्यक्षपद का कार रेकाल कितने वर्स के लिए सिमित कर दिया है तो इसका अंसर है चार बार तो बैड्मिंटल वर्ल्ट फेडरेशन ने हाल ही में काउंसिल में जेंडर एक्वेल्टी के लिए 30% मह प्रशन है कि निमन में से किस देश की किर्केट टीम की खिलाड़ी डॉम सिबले ICC के गेंद पर लार के इस्तमाल का नियम तोड़ने वाले पहले किर्केटर बन गए हैं तो इसका सही उत्तर है इंगलेंड टीम तो इंगलेंड किर्केट टीम के ऑपनर बल्ले बाज डैम सि प्रिकेटर बन गए है यह घटना ओल्ड ट्रेफर्ड मैदान पर लंच के ठीक पहले 42 ओवर में घटी थी तो अगला जो छटा प्रशन है वो है कि अंतराश्ट्रिय ओलंपिक समीती ने किस वर्ष के शीत कालिन ओलंपिक के लिए उमिदवारी बजट में लगभग 80% की कटोत की है आई सी ने कहा कि इस लागत में कमी ओलंपिक एजंडा 2020 की सिफारिस तीन के कार्यानवन का सीधा परिणाम है तो चलते हैं अगले प्रशन पर अगला प्रशन है कि लुईस हैमिल्टन ने कौन सी बार हंगेरियन ग्रैंड पी जीत कर किसी ट्रैक पर सबसे ज्यादा रे रेस जीतने वाले माइकल सुमाकर के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है यह है लुईस हैमिल्टन की 46 वी जीत है माइकल सुमाकर ने वर्स 1994 में पहली जीत दर्ज की थी और उन्होंने फ्रेंच ग्रांड प्री रिकॉर्ड आठ बार जीती थी तो अगला जो प्रशन है वो है बारसी लोना के नियोलन मेसी ने हाल ही में रिकॉर्ड कितनी बार पीची ची अवार्ड जीत लिया है तो इसका सही उत्तर है सातवी बार तो बारसी लोना के नियोलन मेसी ने 67 साल पुराना रिकॉर्ड ते उठते हुए हाल ही में रिकॉर्ड सातवी बार पीची ची अवार्ड जीत लिया है। तो सौधी अरब अमिरात तो सौधी अरब अमिरात यानि की UAE ने हाल ही में जापान के ताने गाशीमाई स्पेस सेंटर से मंगल ग्रह पर अपना पहला इंटर्प्रणेटरी होप प्रॉब मिशन शुरू किया है। तो दस्वा प्रशन है कि इन में से किस देश की शांसदों ने समलेंगिक विवा पर पर परतिबंद को वैद बनाने के लिए मसाओधा कानून प्रस्तूत किया है। तो इसका सही उत्तर है रूसी सांसदों ने हाल ही में समलेंगिक विवा पर पर परतिबंद को बैन बनाने के लिए मसाओधा कानून प्रस्तूत किया है। उसी जनमत संग्रह 2020 के मताबिक मतदाताओं ने सम्विधान में प्रस्तावित परिवर्तनों को भारी समर्थन दिया था। तो दोस्तों अब हम लोग 21 जुलाई से संबंदित एतिहासी के घटनाओं पे चरजा करते हैं। तो 1883 कलकत्ता में भारत के पहले सारवजनिक थेटर की शुरुआत हुई, 1884 लॉट्स के मैदान पर पहला किर्केट मैच खेला गया, 1888 ब्रिटेन के आविस कारक डनलप ने टायर और ट्यूब तैयार किये जिससे परिवहन के साधनों में गती बढ़ी, 1914 तेरा साल तक चले विमान निर्मान के कार रूस के 4607 किलोमेटर लंबी ट्रांस साइबेरियन रेल लाइन का काम पूरा हुआ, जो की आज के टाइम पे दुनिया का सबसे लंबा रेल मार्ग भी है, 1940 सोवियत संग ने एंटोनिया, लात्विया और लिथुआनिया पर कपजा किया, 1960 सिरलंका में सिरी मावो भंडार नायके विश्व की पहली महिला प्रदान वंतरी बनी, 1962 भारत चीन के बीच सीमा पर्युद, 1963 काशी विद्या पीट को विश्व विद्याले का दरजा दिया गया, 1988 भारती राष्ट्रे उपग्रे इंसेट वन सी का प्रचेपन हुआ, 2007 वाशिंग्टम ने चार दिन के विचार विमर्स के बाद भारत अमरीका परमानू समझोते का प्रारूप तयार किया गया, 2007 परतिभा पार्टिल भारत की पहली महिला राष्ट्रपती बनी, 2008 नेपाली कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता भारतिय मूल के राम बरन यादव को नेपाल का पहला राष्ट्रपती चुना गया, 2013 बेलजियम के महराज अलवर्ड डुतिये ने बेटे फिलिप की ताज पोशी के लिए राजगद्दी छोडी, तो दोस्तों ये हमारे 21 जुलाई के करेंट अफेर और एतिहासिक बिंदू थे, तो हमारे वीडियो को आप लोग शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, तो मिलते हैं अगले करेंट अफेर के साथ, नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप लोग अपना ख्याल रगिए, धन्यवाद.